हेलो माई स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है अपने इस चैनल Accounting guruji में। मैं एक टीचर होने के नाते आपका एक बड़ा भाई भी हूँ। तेरह साल से टीचिंग कर रहा हूँ एज ए सीनियर एजुकेटर और as a senior lecturer in a senior secondary school. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बीकॉम के बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते मुझे इतना एक्सपीरियंस है कि मैं आपको अपने बारे में तो कभी बताया नहीं। मैं हमेशा अपने टीचिंग स्टैंडर्ड के बारे में बताता रहा, एग्जाम में क्या करना चाहिए क्या नहीं। तो बहुत सारे बच्चों का कमेंट आता है, सर अपने बारे में बताइए कि आपने पढ़ाई कैसे की थी, आपने बीकॉम में क्या किया था, वो टिप्स हमें भी दीजिए ताकि हमारे बीकॉम के एग्ज़ाम चल रहे हैं, हम उससे फ़ायदा ले सकें और हमें उसका फ़ायदा मिल सके। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब मैं बीकॉम में था तो मैं उस समय जॉब किया करता था और मुझे केवल एक दिन मिलता था पढ़ाई के लिए एग्ज़ाम से एक दिन पहले का। और आपको अगर ये लगता हो कि मैंने पहले भी बहुत सारी स्टडी कर ली थी तो ऐसा बिल्कुल नहीं था, लेकिन फिर भी मेरे 79% Marks आए थे ओवरऑल बीकॉम में मिलाकर। क्या थी वो उसके पीछे स्ट्रेटजी, क्या ओवरव्यू था, मैं आपको देना चाहता हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना अगर पहली बार देख रहे हो। और आपको पता ही है कि मेरे काफ़ी और चैनल्स भी हैं जिस कारण से मैं आपको ऑनलाइन क्लासेस नहीं प्रोवाइड करा पाता, हमारी मैम आपको प्रोवाइड कराती है। अभी एक दो टीचर और आने वाले हैं अपने इस चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि और साथ में मैं आपको यहाँ पर करियर की वीडियोज़ भी प्रोवाइड कराता हूँ कि कैसे हमारे जो बीकॉम के बच्चे हैं वो करियर बना सकें। क्योंकि एक जो ताना मिल जाता है ना सोसाइटी का कि क्या किया है, बीकॉम किया है, अरे बीकॉम करके कुछ नहीं होगा, ऐसे बहुत लोग कहते थे, मुझे भी कहते थे, लेकिन हमने करके दिखाया और आप भी चाहो तो दिखा सकते हो। बट आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए खुद पर, आपको बिलीव होना चाहिए खुद पर, और अगर आपको खुद पर बिलीव है तो आप कुछ भी कर सकते हो, आई गारंटी यू. सबसे पहली बात, मैंने जॉब के साथ पढ़ाई करके, जी हाँ, मैंने 79% Marks अचीव किए थे। तो जॉब के साथ मैंने कैसे पाए 79% Marks, जी हाँ, Marks मैं आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैंने इन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखा है, रट्टाफिकेशन मैंने कभी नहीं किया, मुझे कभी रट्टाफिकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ी। मेरी मजबूरी थी, फिनेंशियल प्रॉब्लम थी कि मदर मेरी जॉब किया करती थी इन स्कूल्स में एक as a teacher, primary school जो छोटे मोटे होते हैं। लेकिन जब मैंने ट्वेल्थ कर लिया था तो उसके बाद मैंने उनकी जॉब छुड़ा दी थी। अब रिसेंट मैं जॉब कर रहा था तो मैं अकाउंट्स की जॉब किया करता था। मैंने इलेवेंथ के बाद ही जस्ट अकाउंट सीख लिया था, तो मैं अकाउंट्स की जॉब किया करता था। और वहीं से मुझे एक ऑफ़र आई थी बीकॉम फर्स्ट ईयर में ही, जब मेरा फर्स्ट ईयर चल रहा था, मतलब अप्रॉक्सी जुलाई के आसपास। अभी मैंने एडमिशन लिया और दो महीने बाद मुझे ऑफर आई स्कूल से, इंटर कॉलेज से क्लर्क की पोस्ट के लिए। और उन्हें इमरजेंसी थी क्योंकि उनके यहाँ पे जो स्टाफ था क्लर्क, एक क्लर्क जो था कुछ मतलब गलत धोखाधड़ी करके चला गया था और दो जने अलग चले गए थे, मतलब ऑफिस खाली था और उन्हें कोई लड़का चाहिए था मेहनती, किसी ने मुझे रिकमेंड करा, मैं गया, मेरा इंटरव्यू हुआ, मैंने काम करके दिखाया और उन्होंने सेलेक्ट कर लिया। मेरी उस समय सैलरी थी चार हज़ार पाँच सौ रुपये, मुझे याद है। और मैंने जो स्टार्टिंग सैलरी ली थी जब मैं सिक्स क्लास में था, मैं तब से जॉब कर रहा हूँ। तो मैं कॉलेज में एज ए क्लर्क काम किया करता था बीकॉम में। और गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ इंटर कॉलेज का स्कूल का क्लर्क के पास कितना काम होता है, और वो भी ऐसा स्कूल जहाँ पे पंद्रह सौ नहीं तेरह सौ का स्ट्रेंथ है बच्चों की, पचास टीचर्स और पियोन वगैरह सब मिलाकर हैं स्टाफ, और उनका काम दुनिया भर का रहता है। जहाँ पर आज की डेट में उस स्कूल में तीन तीन क्लर्क हैं और मैं उस समय अकेला उस काम को संभालता था। तो दिन भर कॉलेज का काम रहता था, उसके बाद शाम को कॉलेज से रिलेटेड वर्क मैं घर लेकर आता था, वो करता था। और उसके अलावा मेरी स्टडी, और साथ में आपको बताना चाहता हूँ बीकॉम करते करते ही मैं ट्यूशन भी पढ़ाता था कॉमर्स के बच्चों को। जी हाँ गाइज, मैं तभी से टीचिंग में मेरा इंटरेस्ट रहा है। अब ऐसे में कैसे Marks आ जाते हैं, कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी होंगी, बहुत ज़रूरी। सबसे पहले तो अगर आपका कोई टारगेट है, आपका लाइफ का कोई टारगेट है, तो आपको कोई नहीं रोक सकता, कोई परेशानी भी नहीं रोक सकती। मुश्किलें आती हैं उनके लिए जिन्हें बहाना करना होता है। लाइफ में एक चीज़ याद रखना दोस्तों, अगर आप बहाना कर, करोगे ना तो आप कुछ और नहीं कर पाओगे। और अगर आप कुछ करना चाहते हो तो बहाने कभी मत करना, बहानों से कुछ नहीं होता। या तो होता है हाँ या होता है ना। बहाना जो करता है वो गलत होता है। अभी जब हम स्टडी करते थे या मैं मैं स्टडी करता था, मैंने कभी रट्टाफिकेशन नहीं किया, कभी नहीं किया रट्टाफिकेशन। मैं कोई भी चीज़, जैसे मान लीजिए मार्केट से मैं इस तरह का क्वेश्चन बैंक, मेरा ही क्वेश्चन बैंक है, बस मैं ये परचेज कर लेता था और प्लस मेरा जो आईक्यू लेवल था उसका मैं यूज़ करता था। मैं हमेशा से एक चीज़ पे विश्वास रखता हूँ, फिफ्टी प्लस फिफ्टी। अब ये क्या है फिफ्टी प्लस फिफ्टी, मैं आपको बताता हूँ। हम कॉमर्स के स्टूडेंट हैं। कॉमर्स एक एक कमर्शियल सब्जेक्ट है, ना कि एक वोकेशनल, ना कि एक एक ऐसा जो जिसे कह सकते हैं हिंदी इंग्लिश वगैरह, जिसमें हम केवल बुक is knowledge ले सकें। नहीं, कॉमर्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि प्रोफेशनल है, जो कि कमर्शियल है। आपको 50% नॉलेज लेनी चाहिए बुक्स से और 50% नॉलेज लेनी चाहिए मार्केट से। मार्केट का मतलब है बैंक हो गया, शेयर मार्केट होगी, लोकल मार्केट होगी, शॉप पे हम जाते हैं, शॉपिंग करते हैं। हो सकता है आपके पापा की दुकान हो तो आप वहाँ भी बैठते होंगे, आपने कभी जॉब की होगी तो वहाँ से आपको नॉलेज मिली है। अब मे, मेरे पास जो नॉलेज थी वो सब ये थी कि भाई मुझे ना चीज़ें समझने में बड़ा मज़ा आता था। अगर मेरे पास एक क्वेश्चन बैंक है और मैं इसका कोई क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ कि पब्लिक एक्सपेंडिचर्स क्या होते हैं, जब तक मुझे समझ में नहीं आएगा कि पब्लिक एक्सपेंडिचर वो होते हैं जो आपके सरकार जनता के लिए खर्चती है, जैसे पुल बनवाना, पार्क बनवाना, सड़कें बनवाना, ये सब। तो अगर मुझे समझ में आ गया तो अब मैं इसके ऊपर जितना चाहे पेज लिख सकता हूँ, एक पेज, दो पेज, तीन पेज, जितना चाहे लिखवा लो। लेकिन मैं फिर से कहूँगा, खाली लिखने से Marks नहीं मिलते, लिखने से Marks नहीं मिलते, प्रेजेंटेशन भी जरूरी है, हेडिंग्स भी बनाने पड़ते हैं, ठीक है ना। मेरिट डिमेरिट्स, हेडिंग बनाओ, डायग्राम्स बनाओ, राइटिंग अच्छी रखो, इंग्लिश के सेंटेंस का यूज़ करो बीच बीच में। जो हेडिंग आप लिखते हो उस हेडिंग को हिंदी में भी लिखो, इंग्लिश में भी लिखो। जैसे आपने लिखा पब्लिक एक्सपेंडिचर तो हिंदी में भी लिखो उसे, जिसे हम कह सकते हैं, क्या कहेंगे, जी पब्लिक को क्या कहेंगे जी, जनता कह लो, या फिर आप यहाँ पे जो पब्लिक का जो नाम यहाँ पे लिखा जाता है उसके लिए यूज़ किया जाता है पब्लिक ही। अब हिंदी में भी ऐसे ही कुछ कहा जाता है, तो लोक कहते हैं हिंदी में, तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप लोक खर्च या फिर लोक व्यय, आप यहाँ पे लिखेंगे। और आप लिखने के साथ साथ उसके इंग्लिश में जो आता है उसको यहाँ पर लिखेंगे, तब उसके बाद आप लिखना शुरू करेंगे, ठीक है। तो मैं तो आपको ये कहूँगा जितना हो सके सारे हेडिंग्स आप हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखें, प्रेजेंटेशन अच्छी रखें, चीज़ों को समझिए, रट्टाफिकेशन मत करिए। मेरे लिए ये मॉडल मैं एक दिन में पढ़ सकता हूँ इसे, एक दिन से ज़्यादा का मसाला नहीं है, क्योंकि मैं रट्टाफिकेशन कभी करता ही नहीं। और मैं आपको भी यही रिकमेंड करता हूँ, आज मैं अपना एक्सपीरियंस आपको दे रहा हूँ, कोई आपको गाइड नहीं कर रहा हूँ, अपने बारे में बता रहा हूँ। मैं बस जैसे इस तरह से पढ़ता था, परचेज करके लाया और मैंने रीडिंग शुरू कर दी। और एक और अच्छी बात, मैं कभी-कभी क्या करता था, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा तो मैं उसके बारे में गूगल पर सर्च कर लेता था, कोई भी वर्ड उसकी डिटेल मिल जाती है। आजकल तो यूट्यूब का क्रेज़ है, तो आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, कोई भी टॉपिक आपको वहाँ मिल जाता है। और मैं हमेशा यही कहता हूँ, अगर टाइम कम है, देखो एक चीज़ मैं बताता हूँ, अगर आप ऐसे पढ़ोगे ना, उससे दस गुना बेटर आप वीडियो से समझ सकते हो। और जैसे हम म्यूज़िक सुनते हैं या हम वीडियो देखते हैं, मूवी देखते हैं, एक बार मूवी देखने के बाद ये हमें सारी स्टोरी क्यों समझ में आ जाती है? क्योंकि ये साइकोलॉजी है। मूवी एक बार देखते हैं, कैरेक्टर हमारे माइंड में आ जाते हैं, सब कुछ याद रहता है, ठीक है ना। लेकिन जब हम याद करते हैं तो हमारा हमें याद नहीं होता दो दो तीन तीन चार चार बार में भी, क्योंकि हमारा इंटरेस्ट इसमें नहीं है, हमारा इंटरेस्ट मूवी देखने में और गाने सुनने में। तो पहली चीज़ तो मैं रट्टाफिकेशन नहीं करता था, जो भी टॉपिक होता था उसे याद करता था। और मेरी जो स्ट्रेटजी रहती थी वो स्ट्रेटजी थोड़ी अलग थी, मैं आपको बताना चाहूँगा। मेरी स्ट्रेटजी थी कि मैं सबसे पहले लॉन्ग पढ़ता था, लॉन्ग के बाद शॉर्ट, और शॉर्ट के बाद मैं पढ़ता था वेरी शॉर्ट। और वेरी शॉर्ट को मैं हमेशा ना एग्ज़ाम से जाने से दो घंटा तीन घंटा पहले पढ़ता था। जैसे मॉर्निंग में मेरा मान लीजिए टेन ए एम पर एग्ज़ाम है, ठीक है, तो मैं सुबह सुबह आठ बजे करीब एट ए एम पर मैं जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन होते थे, अप्रोक्सी सौ क्वेश्चन है या एक सौ बीस क्वेश्चन है, उनको रीडिंग मार लेता था। आधा पौना एक घंटा मुझे लगता था। इससे क्या होते थे, वो रिमेंबर भी रहते थे माइंड में, भूलते भी नहीं थे, रिवाइज का टाइम भी बच जाता था। और जो ये लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं, न्यूमेरिकल है, शॉर्ट क्वेश्चंस है, इन्हें इसी सीक्वेंस में पढ़ता था। बेनिफिट मैं आपको बताता हूँ, जब आप लॉन्ग क्वेश्चन को समझोगे, रीड आउट करोगे, तो उससे आपके बहुत सारे शॉर्ट क्वेश्चन निकल जाएंगे ऑलरेडी। और फिर उनके बाद जब आप शॉर्ट क्वेश्चन याद करोगे तो आपको लगेगा अरे यार ये वाला तो मुझे आता है, ये तो मैंने लॉन्ग में पढ़ा है, तो उससे आपका फ़ायदा होगा। क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं इन क्वेश्चन बैंक्स में जिसमें लॉन्ग में भी है और वो शॉर्ट में भी है, और that that is a waste of time अगर मैं दोनों को पढ़ेंगे।
तो तरीका मैं ये अपनाता था, लॉन्ग पढ़ के फिर मैं शॉर्ट पढ़ता था और एग्ज़ाम वाले दिन मैं वेरी शॉर्ट पढ़ता था क्योंकि मेरे पास टाइम कम होता था। और उसके बाद मैं फोकस करता था प्रेजेंटेशन पे। एग्ज़ाम में हमारे टाइम में एक कॉपी और मिल जाती थी, अब तो एक ही कॉपी मिलती है। तो मैं प्रेजेंटेशन में बहुत ध्यान रखता था कैसे मुझे लिखना है, जाते ही मुझे दोनों तरफ मार्जिन छोड़ना है कॉपी का, हेडिंग्स का यूज़ करना है, डायग्राम का यूज़ करना है, मल्टी कलर स्केच पेन का यूज़ करना है, लेकिन ज़्यादा यूज़ करना भी गलत होता है। मैं आपको बताऊँ, हाईलाइटर का जहाँ यूज़ ज़रूरत है वहीं यूज़ करो। कुछ बच्चे पूरी ड्राइंग बना देते हैं हाईलाइटर से, वो गलत होता है। तो ये सब चीज़ें मैं रखता था थ्योरी में और मेरे Marks आ जाते थे। न्यूमेरिकल के लिए मैं झूठ नहीं बोलता, मैंने बीकॉम में फर्स्ट ईयर में कोचिंग ली थी, सेकेंड ईयर में मैंने कुछ महीना एक डेढ़ महीना कोचिंग ली थी, फाइनल ईयर में मैंने कोचिंग नहीं ली थी। ये मेरा सिस्टम था और न्यूमेरिकल उसी हिसाब से मेरे अच्छे Marks आ जाते थे क्योंकि कोचिंग के लिए एक घंटा मुझे निकालना होता था, क्योंकि मुझे इंटरेस्ट था। कोचिंग मैंने इसलिए ली कि मुझे पास होना था, क्योंकि मुझे इंटरेस्ट था अकाउंट्स में और वही फील्ड मेरी आगे जाकर टीचिंग लाइन में आई। मैंने फिर बी कॉम के बाद एम कॉम किया, बी एड किया कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से, उसके बाद मैंने एम ए इकोनॉमिक्स किया, उसके बाद मैंने दो टेट के एग्ज़ाम क्लियर किए, तीन गवर्नमेंट जॉब्स के एग्ज़ाम क्लियर किए और देन फाइनली मैं एक यूट्यूबर हूँ आपके सामने ये सब कुछ। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप ऐसा कुछ नहीं है कि पूरे पूरे साल भर पढ़ने वाला ही अच्छे Marks ला सकता है। ज़रूरी नहीं है कि आठ आठ पाँच पाँच घंटे पढ़ने वाला ही Marks ला सकता है। एग्ज़ाम से एक दिन पहले, दो दिन पहले कम टाइम में भी पढ़ाई करके Marks लाए जा सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप किस सिस्टमेटिक तरीके से चल रहे हो। आपको जो प्रेजेंटेशन रखनी है वो अच्छी रखें, राइटिंग अच्छी रखें, याद करने का लहजा मैंने आपको बताया, तो लॉन्ग से शॉर्ट की ओर चले, चीज़ों को समझ के पढ़ें, ठीक है, रट्टाफिकेशन मत करें और न्यूमेरिकल के पीछे मत भागे अगर आपको नहीं आता, उसे छोड़ दे। उसके ऑप्शन में थ्योरी आएगी तो ठीक है, अदरवाइज छोड़ के उसे आप थ्योरी पर फोकस करें क्योंकि ये बहुत गलत चीज़ हो जाएगी। तो ये काफ़ी सारे स्टूडेंट डिमांड कर रहे थे सर अपने बारे में बताओ, तो मैंने आपको बता दिया भाई आप भी चाहो तो 79 तो चलो ठीक है, क्योंकि आजकल जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो एवरेज चेकिंग करने लगे हैं, Marks अच्छे नहीं देते, लेकिन 60 प्लस आप इजीली ला सकते हो। ये सारी चीज़ें जो मैं आपको रेगुलर बता रहा हूँ, मेरा मोटिव यही है कि भाई जो स्टूडेंट्स हैं हमारे एग्जाम टाइम में उनको गाइड मिल गाइडेंस मिल जाए। Okay guys, so be practical, be giant और be always frank about your exams, about your study. और कोई भी क्वेरी हो फ्लुएंटली आप कमेंट करें मुझे, जो भी क्वेरीज होती है हम पढ़ते हैं आपके कमेंट्स, रिप्लाई देते हैं आपको और उसके ऊपर वीडियोस भी बनाते हैं। Thank you very much.